एपिसोड नंबर 180 की स्टार्टिंग होती है और चांगवान कह रहा होता है, वान भाई, आज डूडू की देखभाल करने के लिए तुम्हारा शुक्रिया और ये सब करने के लिए तुम्हारे लिए ये बुके, प्लीज़ इसे ले लो। हाँ ये सही लग रहा है, ये काम करेगा और वो लोग बस वापस आने में ही होंगे और मुझे ऐसा कहने के लिए कई बार प्रैक्टिस करनी चाहिए। और तभी चांगवान का फ़ोन रिंग होने लगता है और चांगवान उस फ़ोन को देख कहने लगता है, अरे, ये तो हाउस कीपर का फ़ोन है जिसे मैंने वान भाई और डूडू की रक्षा के लिए भेजा था। और फिर वो फ़ोन उठाता है और उससे कहता है, क्या हुआ? क्या वो लोग मज़े कर रहे हैं? अब हाउस कीपर घबराते हुए कहता है, सर, उन्हें कुछ हो गया है, प्लीज़ आप जल्दी से यहाँ आ जाइए। उसकी बात सुन चांगवान चौंकते हुए कहता है, क्या? और फिर उसके हाथ से वो फूलों का गुलदस्ता नीचे गिर जाता है। और फिर सीन शिफ्ट होता में हॉस्पिटल दिखाया जाता है, जहाँ हाउस कीपर डूडू से कह रहा होता है, यंग मास्टर, आप थोड़ा सा आराम कर लीजिए, मैं उनका ख्याल रखूँगा। अब डूडू कहता है, नहीं, मैं यहीं रहूँगा, मैं थका हुआ नहीं हूँ। और तभी वहाँ चांगवान आ जाता है और वो हाउस कीपर उसे देख कहता है, सर। और फिर डूडू चांगवान के पास जाता है और चिल्लाते हुए उससे कहता है, डैड, आपको आने में इतना समय क्यों लग गया? और फिर चांगवान डूडू को अपनी गोद में उठा लेता है और उससे कहता है, मुझे माफ़ करना, मुझे आने में देर हो गई डूडू। और क्या तुम्हें चोट लगी है? तब डूडू कहता है, नहीं, मैं ठीक हूँ। और फिर वो ज़ोर ज़ोर से रोते हुए कहता है, लेकिन मुझे बचाने के चक्कर में वान भाई घायल हो गई और उसे अभी तक होश नहीं आया है और डॉक्टर ने कहा कि वो कोमा में है। उसकी ये सब बातें सुन चांगवन भी रोते हुए कहता है, वान भाई। और फिर हाउस कीपर कहता है, माफ़ करिएगा सर, ये सब मेरी ही गलती है। आपने मुझे उनकी रक्षा करने के लिए कहा था, लेकिन मैंने अपना काम अच्छे तरह से नहीं किया। और फिर चांगवन उसकी तरफ़ हाथ बढ़ाते हुए कहता है, तुम? तभी वो हाउस कीपर घबराते हुए कहता है, प्लीज़ सर, मुझे सजा दीजिए, लेकिन मुझे दूर मत भेजिए। और चांगवन उसके शोल्डर पर हाथ रखते हुए कहता है, तुम्हारी चोट बहुत ही ज़्यादा गंभीर है। वो हाउस कीपर हैरानी से कहता है हम्म नहीं, इतनी भी ज़्यादा नहीं है। फिर चांगवन उससे कहता है, ठीक है, लेकिन इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं थी, तुमने एक अच्छा काम किया। उस चांगवन को ऐसा कहता देख वो हाउस कीपर खुश होते हुए मन में कहता है, उन्होंने मुझे ये सब के लिए दोष नहीं दिया, इसके बजाय वो मेरी परवाह करते हैं। और फिर वो उससे कहता है, शुक्रिया सर। फिर चांगवन उससे कहता है, कुछ देर डूडू को आराम करने के लिए ले जाओ, मैं यहीं रुकूँगा। और फिर वो डूडू से कहता है, डूडू जाओ और जाकर थोड़ा आराम कर लो, मैं वान भाई का ख्याल रखूँगा। फिर डूडू उससे कहता है तो फिर डैड आपको उसकी अच्छी तरह से देखभाल करनी होगी। तब चांगवन उससे कहता है, डूडू, मैं तुमसे वादा करता हूँ, मैं उसकी अच्छी तरह से देखभाल करूँगा। और फिर वो हाउस कीपर डूडू को लेकर वहाँ से जाने लगता है और कहता है, सर, फिर मिलते हैं। और फिर चांगवन वान भाई के बाजू में बैठ जाता है और उसका हाथ पकड़ते हुए कहता है, वान भाई, मैंने अपना सारा अतीत खो दिया है, लेकिन अब मैं तुम्हें नहीं खोना चाहता। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 180 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।